फिल्म के शुरुवात में उमें 1934 जेरे सुलम का सीन दिखाय जाता है जहां एक डिटेक्टिव हर्किल जब होटल में होता है कि तब ही वह एक पूलीस ओफिसर आकर उससे कहता है कि चर्च से एक बॉक्स चोरी हो गया है जिसका आरोप तीन धरम गुरुवों पर लगा है जि कभी भी जगडे का रूप ले सकता है इसलिए मैं आपके पास आया हूँ ताकि आप इस मामले की ठीक से जाच कर सके जीस पर हर्किल मान जाता है इसलिए वो तीनों गुरुव के पास आता है और उन्हें एक साथ खड़ा करके लोगों से कहता है कि जब मैं उस बॉक्स की ज इसे नहीं होंगे जो इतने महेंगी जूटे खरीच सके और तब मेरी नजर पुलिस वाले की जूटे पर पड़ती है जिससे मेरा शक यकीन में बदल जाता है कि हो ना हो चो और पुलिस आफिसर में से कोई है और फीर तब ही वहाँ एक पुलिस ओविसर उस पुलिस उसके बाद हर्क्यूल इस्तंबुल जाने के लिए बंदरगा आता है जहां उसकी मुलकाद मेरी नाम के फीमेल से होती है जिसने हर्क्यूल के बार में काफी सुना है पर तभी हमाप पर आर्तर नाम का डॉक्टर आता है जो मेरी से बात करने की कोशिश करता है जिस पर हो कहती कि जब हमारा काम हो जाएगा तब हमें रोकने वाला कोई नहीं होगा पर उनकी ये बाद हरक्यूल सुन लेता है जिसके बाद वो इस्तामबुल के रेलवे स्टिशन आता है जहां उसकी मुलाकात ओरियन एक्सप्रेस नाम की लक्षिरेस ट्रेन के डारेक्टर बॉक्स से होती जो हरक्यूल का अच्छा दोस भी है और तब ही वह एक आदमी आता है जो हरक्यूल को एक केस की जांच करने को कहता है जिसके इसके बारे में उसे पहले से ही पता था इसलिए वो बॉक्स से कहकर ओरियन एक्सप्रेस की टिकेट बुक करवा लेता है जिसके बाद वो ट्रेन के साथ train में सवार होता है और उसे काफी लाने को कहे कर खुद अएक cumpl लेटर मिलता है जी में लिखा होता है कि संभाल का रहना जो पढ़कर वो थोड़ा घब रहा जाता है अब अगले सिंग में मारने की धमकी देते हैं और साथ ही धमकी परे लेटर भी बेशते हैं इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम हर चीज की जांच करके उन लोगों की जानकारी मुझे दो ताकि मैं चैन की सांस ले सकूँ जिसके बदले मैं तुम्हें मूँ मांगी रकम देने के लिए तैयार हूँ पर हरक्यूल कहता है कि तुम लोगों को नकली समान बेशते हो तो तुम भी एक अपरादी हुए और मैं अपरादी को पकड़ने का काम करता हूँ ना कि उनका साथ देना जो इतना व्याक करके वहां से चला जाता है अब रात को हरक्यूल जब अपने कमरे में नौबल होता है कि तब ही उसे एडवर्ड के कमरे से कुछ आवाजी सुने देती है इसलिए वो तूरंद बाहर जाकर देखता है जहां कंड़क्टर माइकल भी एडवर्ड के कमरे पर दस्तक देकर उससे उसका हालचाल पूछता है जिस पर अंदर से जवाब आता है कि मैं ठीक जा सकते हो इसलिए वो वहां से चला जाता है पर उसी के कुछ समय बाद हर्क्यूल को अब हापके कमरे से कुछ आवाजे सुने देती है और जैसी वो अपने कमरे से बाहर जाकता है तो कोई हापके कमरे से लाल किमोनों पहन कर वहां से भाग जाता है जो देकर हर्क्यूल है प्रवाद के साथ ट्रेन रुख जाती है और भाग इसे किसी को कोई चोट नहीं आती है अगले दिन ओरियन एक्सप्रेस के अपने स्टेशन पर ना पहुच पाने पर वहां से एक टीम को तुरं जांच के लिए रवाना कर दिया जाता है वहाई उदर ओरियन एक्सप्रेस में बेड़ाउन एडवर्ड के लिए नाश्टा लेकर उसके दर्वाजे पर दस्तक देता है लेकिन काफी समय तक दस्तक देने पर भी दर्वाजा ना कुलने के कारण हरक्यूल दर्वाजे के अंदर से नीचे जाकता है और तुरं बेड़ा से कहता है कि बॉक और आर्थर को बुला कर लाओ जिसके बाद दर्वाजे का लॉक तोड़कर उसे खोल देता है जहां उन्हें एडवर्ड का शव दिखाई देता है जिसे देखकर सभी घबरा जाते हैं अब आर्थर शव की जांच करके सभी को बताता है कि इसकी मृत्यू वो हरक्यूल से विनंती करता है कि तुरंद हत्यारे का पता लगा हो वरना पुलिस वोले किसी निर्दोश पर भी आरोप लगा सकते हैं इसलिए हरक्यूल इस मामली की जांच करने के लिए मान जाता है और फिर सारे पैसेंजर से कहता है कि एडवर्ड की जब मिठती हुई तो सारे डब्बे के दरवाजे बन थे यान एक हत्यारा हम में से ही कोई है और बॉक के दूसरे डब्बे में होने के कारण उस पर शक नहीं किया जा सकता इसलिए अब एडवर्ड के हत्यारे का पता लगाने के लिए मैं बॉक के साथ मिलकर आप लोगों से पूस्टाच और वो हमेशा मुझ पर चिलाता रहता था उसके नकली समान बेशने के कारण उसके कई सारे दुश्मन भी बन गए थे मेरे ख्याल से उन में से ही किसी एक ने उसकी हत्या कर दी पर ये बात बताते हुए उसकी हाथ काँ प्रे होते हैं मैं कब हर्क्यूल को बाकी दमकी परे लेटर भी दिखाता है जिसमें लिखा होता है कि हमसे दुश्मनी महेंगी पड़ेगी इसलिए वो उन लेटर्स को लेकर वहाँ से चला जाता है आप हर्क्यूल एडवर के शव को देखने जाता है जहां पहले तो उसे उसकी कॉफी में नीन की दवा तो एक फीमेल का रुमाल जिसमें एच लिखा था और थोड़ा जला हुआ एक नोट भी मिलता है और तब ही ट्रेन की जाच के लिए भीजी गई टीम वहाँ आ जाती है जो ट्रेन के सामने से बर्व को हटाने लगती है वाई हरक्यूल बॉक के साथ मिलकर उस नोट को पढ़ने की कोशिश करता है जिसमें लिखा होता है कि तुमने एक इनसान की हत्या की है और इसकी सजा तुमें जरूर मिलेगी पर जिसकी यत्या हुई है उसकी नाम का कुछ अधूरा शब्द उसमें लिखा होता है और उस नोट को समझने के बाद हरक्यूल को इसकी पहली कड़ी समझा जाती है वो अब बॉक को बताता है कि ये नोट एक पाइलेट जॉन की बेटी डेजी की मित्यू से जोड़ा है मैं एडवर्ड को पहले से ही जानता था उसका असरी नाम जैक है जिसने डेजी का अपकरण करके जॉन से फिरोती की मांग की थी और जॉन के पैसे देने पर भी जैक ने उसे मार दिया जो सद्मा जॉन की पतनी सोनिया बरदाश नहीं कर सकी इसलिए जॉन ने मामली की जांच करने के लिए मुझे बुलाया पर जब तक मैं वहा गया उसने भी आत्मत्या कर ली हो ना हो एडवर्ड की हत्या कर डेजी की मिर्टी से कोई ना कोई संबन जरूर है जीस पर फिर बॉक कहता है कि तुम्हें कैसे पता चला कि इसमें डेजी की मिर्टी के बारे में लिखा है क्यूंकि इसमें तो बस कुछ अधूरे शब्दी लिखे है जिस पर फिर हर्क्यूल उस अधूरे शब को पूरा करता है जिस की पूरे होने पर डेजी आम्स्टोंग का नाम बनता है जो देख कर बॉक हैरान हो जाता है अब अगले सीन में हब हर्क्यूल से कहती है कि कल रात मुझे ऐसा लग रहा था कि कोई मेरे कमरे में घूस आया है जिसके सबूर के तौर पर वो उसे कोड का बटन भी दिखाती है जिसे देख कर बॉक कहता है कि ये बटन यहां के कंड़क्टर के कोड का है पर माइकल के कोड का एक भी बटन गायब नहीं होता जिस पर हरक्यूल इस बटन को भी सबूर के तौर पर रख लेता है जिसके बाद वो बेड़ान से एडवर्ड और कौफी के बार में पूस्ताच करता है जिसे आखरी बार एडवर्ड ने पिया था जिस पर वो भी कहता है कि एडवर्ड का मिजास काफी गुस्ते वाला था वो कभी कभी तो बिना गलती के भी डांट देता है और रही बाद कौफी की तो मैं वो कौफी कैंटिन से ही ले गया था हो सकता है वहाँ किसी ने उसमें कुछ मिला दिया हो अब इसकी बाद हरक्यूल पिलर नाम की नर्स से पूस्ताज करता है जिस पर वो कहती कि कल राद 11 बजे के आसपास गलती से मैंने एडवर्ड के कमरे का दरवाजा खोल दिया था इसलिए गुस्से में उसने मुझ पर गन तान दी जिससे डर कर में वहां से भाग गई साथ ही वो ये भी शेयर करती है कि उसको बगवान के प्रती बरोसा नहीं था पर उसकी जीवन में एक ऐसा हाथसा हुआ जिससे बगवान के प्रती उसका बरोसा बढ़ गया और अब इतना जानने के बाद वो बागी के कुछ पैसेंजर से भी पूस्ताज करता है पर अब भी उसे कोई ठोस कड़ी नहीं मिल पा रही थी इसलिए वो नथेलिया नाम की बुज़ूग फीमेल से पूस्ताज करने जाता है और साथ में उससे ये भी पूस्ता है कि क्या डेजी आमस्टोंग के केस के बारे में सुना है जीस पर वो हां में जवाब देकर कहती है कि में डेजी की नानी लिंडा जो की एक एक्ट्रिस थी में उनकी बहुत बड़ी फैन रह चुकी हूँ शायद वो अब मर भी चुकी होंगी साथ ही में डेजी की गौड मदर भी थी इसलिए मुझे इस केस के बारे में सब पता है वाई हरक्यूल नाथेलिया की सवण को एच लिखा हुआ रुमाल देकर कहता है कि आपका नाम हिल्डा है तो आपका रुमाल वाँ कैसे आया जबके आप वहाँ पर थी भी नहीं जीस पर वो कहती कि मैं इतना मेंगा रुमाल नहीं रखती और एडवर्ड के मरने के समय मुझे कंड़क्टर ने कहा था कि नतालिया मुझे बुला रही है इसलिए मैं वहाँ चली गई पर वो कंड़क्टर माइकल नहीं था जो सुनकर वो हैरान हो जाता है क्यूंकि इस दिबी में सिव माइकल ही कंड़क्टर है बहुत ही बेवकूफ जिसके बाद वो हिल्डा के केबिन को चेक करते हैं जहां से उसे वो कोट मिलता है पर हरक्यूल का मानना होता है कि हिल्डा त्यारा नहीं हो सकती क्यूंकि अगर ऐसा होता तो वो सब उस कोट को सुनता है तो उसमें से सेम वही पॉफ्यूम की खुश् काशी लेने लगते हैं पर वहां उन्हें एक भी एकाउंट रिकॉर्ड नहीं मिलते और तभी हरक्यूल को ट्रेन के बाहर मैक कहीं जाते वे दिखाए देता है इसलिए अब वो भी उसके पीछे जाता है जहां मैक चुपके से कुछ पेपर्स को जला देता है और जैसे हरक् एकाउंट में काफी फैर बदले याने कि तुमने उसकी एकाउंट से कई सारे पैसे चुराए और जब यह बाद एड़वर को पता चली तो तुमने उसका खेली खतम कर दिया और तुम पर किसी का शक ना जाए इसलिए तुमने सारे एकाउंट से रिकॉर्ड को जला दिये पर इस पर मैक सफाई देता है कि हाँ मैंने पैसे चुराएं पर एड़वर्ड को मैंने नहीं मारा। और तब वहां पर आर्थर आकर कहता है कि ये सच कहरा है। कल रात दो बजे तक ये मेरे साथ ही था। जिस पर फिर हर्कियूल उससे कहता है कि मुझे तुमसे भी कई सवाल करने है। क्योंकि मुझे एड़वर्ड के कमरे से एक पाइप क्लीनर मिला है और इस डबबे में सिव तुम ही हो जो पाइप पीता है। लेकिन आर्थर कहता है कि क्लीनर मिलने से मैं हत्यारा साबित नहीं होता जो सुनकर फिर होक्यूल उससे पूछता है कि क्या तुम जॉन को जानते हो जिसकी बेटी की हत्या एडवर्ड ने की थी जिस पर आर्थर कहता है कि मैं पहले एक शूटर हुआ करता था जहां जॉन ना हो सकता है, तुमने इसी कारन से Edward को मरवा दिया हो, पर इस पर Mac समझाता है कि Edward ने मेरे पिता को धमकाया था, कि वो सारा अरोब गर में काम करने वाली लड़की Susan पर लगा दे, वरना वो उन्हें मार देगा, इसलिए उन्होंने सारा अरोब उस पर लगा दिया, जिससे Susan को फा वास सुनाई देती है इसलिए अब सब वहीं जाते हैं जहां हब की पीट पर किसी ने चाकू से वार कर दिया था वो अब हरक्यूल को खबर करती कि हत्यारे ने मेरे मुझ पर कपड़ा डाल कर मुझे मारने की कोशिश की जो अब यह सब देखकर हरक्यूल का शक मैक से हट जात है क्योंकि अभी तो वह उसी के साथ था तो अठ्यारा वो नहीं हो सकता जिसके बाद अब हरक्यूल एंडर नाम के डांसर से मिलने जाता है और उससे और उसके पतनी एलेना का पासपोर्ड मांगता है जहां एलेना के नाम के साथ छेड़ खानी की गई थी और तब वहां ए एलेना है जिस पर वो हा में जवाब देती है पर हरक्यूल पलर जवाब देता है कि तुम जूट कह रही हो तुमारा नाम एलेना नहीं बलकि हैलेना है जीसे छुपाने के लिए तुमने अपने पासपोर्ड की साथ छेड़ खानी की इसलिए अब उसका भंडा पोटने पर एलेना रिवेल करती है कि जब मैंने सुना कि आपको एक रुमाल मिला है जिस पर एच लिखा है तो इस मामले में मैं ना फज्जाओ इसलिए मैंने अपने नाम से एच को मिटा दिया लेकिन होक्यूल कहता है कि डेजी की मां सोनिया जीविश थी और तुम भी एक जीविश ह उसका सर्णिम और तुमारा सर्णिम भी बिलकुल मैच करता है जिससे मैं ये कनफर्म कर सकता हो कि तुम कोई और ने बलकि सोनिया की ही बेहन हो जीश ने अपनी बेहन और उसकी पूरे परिवार के बरबाद हो जाने के कारण एड़वर्ड को मार दिया पर ये सुनकर एंड दावा के साथ कह सकता हो कि तुम मौस्रिला से नहीं हो और जब ये जूट है तो फिर मेरे ख्याल से ये भी जूट होगा कि तुमें एक प्रोफेसर हो तब हर्ड मैंड भी रिवेल करता है कि मैं एक डेटेक्टिव हो मैं एड़वर्ड के लिए काम करता था उसने ही मुझे पूरी ट्रेन में नजर रखने के लेका था ताकि वो बीना चिंता के रह सके और इस पर हक्यूल कहता है कि मैं तुमारी गन और उसे पकड़ने के तरीके से ये कनफॉर्म कर सकता हूँ कि तुम पहले पूलिस वाले हुआ करते थी जो सूनकर हर्ड मैं डंग रह जाता है और अपनी गन रखकर वाँ से चला जाता है आप अगले दिन हक्यूल मेरी से मिलकर उससे कहता है कि अब जब मैंने सारा जोर डेजी के मामले पर लगा लिया तब मुझे पता चला कि तुम डेजी के साथ वे हाथसे के समय उसके गर में उसकी दाईमा बनकर रह रह रही थी लेक कभी दूसरी नौकरी नहीं मिलती और एडवर्ड एक दरिंदा था अच्छा हुआ जो मर गया पर इस पर होक्यूल कहता है कि तुमने ही उसे मारा है क्योंकि डेजी तुमारे बहुत करीब हो गय थी और उसकी साथ यह हाथसे तुमें बरदाश नहीं हुआ इसलिए तुमने एडवर्ड को मैरी नहीं बलके मैंने मारा जीस जॉन के बार में मैंने तुमें बताया था वो डेजी का ही पिता था और वो मेरा बहुत ही अच्छा दोस्ता और एडवर्ड ने जो उसके साथ किया वो मुझे बरदाश नहीं हुआ इसलिए मैंने उसे मार दिया जो इतना कह कर वो होक्यूल से लड़ने लगता है पर फिर बॉक उसे आकर बिहोश कर देता है अब सारे पैसेंजर्स को टरनल के पास बिटाया जाता है धीस की बाद होक्यूल वहां कर आर्थर से कहता है कि एक शूटर का निशानन इतनी नजदीक से कभी नहीं चूप सकता तुम जान प्रेन में घुश कर स्टाफ का कोल पहन लिया और एड़ड के कमरे में जाकर उसकी हत्या करके हाप के कमरे से होते वे चला गया पर इस पर बॉक कहता है कि अगर ऐसा है तो फिर हाप को चागो किसने मारा और वो यूनिफॉर्म को ट्रेन में क्यों चुपाएगा वो तो हत्या से किसे फाइदा हो सकता है किसी ऐसी इसान को जो जजबाती हो और जजबात में आकर उसकी हत्या कर दियो वो सभी प्रेन हमारे साथ जान का बहुत अच्छा दोस आर्थर मौजूद है जो डेजी की दाई मा मेरी को पसंद करता है और उसका पाइप लिनर मुझे एड किया जाता है जो भगवान के प्रती भरोसा ना रखने वाली नर्स अचानकी भगवान पर इतना भरोसा कैसे करने लगी कहीं ये एडवर्ड के डेजी का अपरण करते समय उसे ना बचाने के दुख के कारण तो नहीं तब पिलर कहती कि उस समय में शराब के नशे में थी इसल कि तुमारे दोस्ट ने तुम्हें बिजनेस के लिए बहुत बड़ा लोन दिलवाया था क्या वो जॉन नहीं था जीस पर वो बिजनेसमैन को जवाब नहीं देता पर उसकी शकल से साब पता चलता है कि वो जॉन ही था जीस पर फीर से अकियूल कहता है कि मामला अबी खतम नहीं होता, Hardman पहले पुलिस वाला हुआ करता था, जिसे DC का के तो इसी को चलता है, पुरा नम माइकल मिचल है और सूजन का नाम सूजन मिचल था तो क्या मै ये ये कणफर्म करूं की सूजन तुमारी बेहन ती डीस पर माइकल भी अपना मुँह गिरा लेता है आप शेर करता है कि इन मिसिस सबसे ज़्यादा जिसने अपना सब कुछ खोया है वो डेजी की नैनी लिंडा है जिसने अपना एक्टिंग का करियर छोड़ दिया तो क्या मिसिस अप पहले आप एक्ट्रिस हुआ करती थी ताब अपना विग निकाल देती है और अपनी सचाई बता उसे कुछ न कुछ संबन्द है तो हत्यारा एक नहीं बलकि आप सभी हो जिनों ने मिलकर इस हत्या को अंजाम दिया आप सभी की सच्चाई सामने आने पर लिंडा बतातेगी ये सारा प्लैन मेरा बनाय हुआ था क्योंकि वो इंसान जिन्दा रहने के लायक नहीं था इसलि मुझे मिलने चाहिए ये सारे लोग हत्यारे नहीं है पर हरक्यूल इस पर कोई जवाब ने देता वाइन ट्रेन के आगे से अब सारी बरफ हटा दी जाती है जिससे ट्रेन अब अगले स्टेशन के लिए अपना सफर तै करती है जहां हरक्यूल सभी से कहता है कि मैंने हमेश उसकर एडवर्ड की हत्या करके चला गया जो सुनकर सब हैरान हो जाते जिसकी बाद हरक्यूल ट्रेन से उतर जाता है पर तब ही उसके सामने एक आदमी आता है जो उसे देथ आफ नाइल केस के बारे में बताता है जिस पर हरक्यूल इस केस को हल करने के लिए मान जाता है ज जहां सभी हरक्यूल को खुशी बरी निगाओं से देख रहे थे और इसी मिक्स फीलिंग के साथ ये मूवी यही समापत हुजाती है। अब इस मूवी के एंड में Death on Nile के केस के बार में बताया गया है जो की दरसल एक और आगे की मूवी है। और अगर आपको उसकी explanation देखनी है तो इसका link मैंने i button और description में mention किया है। और आज के वीडियो में इतना ही। आशा है आपको मेरी explanation पसंद आई। यदि हाँ तो प्लीज वीडियो को like करना और चैनल को subscribe करके support करना ना भूलें। मिलते हैं अगले explanation वीडियो में।